नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Jaggu Gyan में। दोस्तों, थंबनेल देखकर आप समझ ही गए होंगे कि आज की वीडियो किस टॉपिक पर होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे kreditbee app के बारे में। दोस्तों, कई बार हमें इमरजेंसी में पैसों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ जाती है, तब हम लोन लेने की सोचते हैं। दोस्तों, आज से कुछ समय पहले हमारे पास लोन लेने के लिए सिर्फ बैंक एक ही ऑप्शन था। हालांकि बैंक से हमें लोन तो मिल जाते हैं, लेकिन इसके लिए हमें बैंक के चक्कर काटने पड़ते हैं और पूरा पेपर वर्क करना पड़ता है, तो टाइम ज़्यादा लग जाता है। और ऐसे में अगर हमें तात्काल पैसों की ज़रूरत हो तो थोड़ा मुश्किल हो सकता है। लेकिन दोस्तों, आज के समय में हम घर पर बैठकर ही अपने स्मार्टफोन से ऑनलाइन तात्काल पर्सनल लोन ले सकते हैं। दोस्तों, वैसे देखा जाए तो आजकल मार्केट में कई सारी पर्सनल लोन एप्लीकेशन अवेलेबल है जो हमें पर्सनल लोन प्रोवाइड करती है, लेकिन तात्काल पर्सनल लोन लेने के लिए क्रेडिटबी बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे kreditbee app में अकाउंट कैसे क्रिएट करें, रजिस्ट्रेशन कैसे करें, वीडियो KYC कैसे करें और लोन लेने के लिए अप्लाई कैसे करें, जैसी kreditbee app की कंप्लीट प्रोसेस होने वाली है। तो आप भी पर्सनल लोन लेना चाहते हो तो वीडियो को स्किप मत कीजिए और वीडियो को कंप्लीट देखेगा। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन ऑन कर ले, जिससे हमारे हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, आपका ज़्यादा टाइम न लेते हुए लेट्स स्टार्ट द वीडियो. दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में आपको kreditbee app की लिंक मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके इस वाली ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। दोस्तों, kreditbee app से आप एक हज़ार रुपये से लेकर दो लाख रुपये तक का लोन ले सकते हो। इसमें जीरो परसेंटेज से twenty nine point ninety five percentage तक का ब्याज दर रहेगा और सिक्सटी टू डे से फिफ्टीन मंथ तक का लोन रीपेमेंट करने का समय मिलता है। दोस्तों, kreditbee app को एनबीएफसी और आरबीआई द्वारा रजिस्टर किया हुआ है, यानी कि आरबीआई ने इसे अप्रूवल दिया हुआ है, जिससे आप इस ऐप पर हंड्रेड परसेंट भरोसा कर सकते हो। दोस्तों, क्रेडिटबी आपको अलग-अलग तीन प्रकार के लोन प्रोवाइड करती है। पहला है फ्लेक्सी पर्सनल लोन, जिसमें सिर्फ पान कार्ड और आधार कार्ड देके एक हज़ार रुपये से लेके पचास हज़ार रुपया तक का लोन मात्र दस मिनट में अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हो, जिसका टेन्योर टाइम रहेगा सिक्सटी टू डे से सिक्स मंथ तक का। दूसरा टाइप है पर्सनल लोन फॉर सैलरीड। यहाँ से आप दस हज़ार रुपये से लेके दो लाख रुपये तक का लोन ले सकते हो। इसके लिए आपको पान कार्ड, आधार कार्ड और एक सैलरी प्रूफ देना पड़ेगा और तीन महीने से लेके पंद्रह महीने तक का टेन्योर टाइम मिलता है। और तीसरा है ऑनलाइन परचेस लोन। दोस्तों, यहाँ पर आपको एक लाख रुपया तक का ई वाउचर मिलेगा, जिसकी मदद से आप अमेजोन, फ्लिपकार्ट जैसी बड़ी-बड़ी ई कॉमर्स कंपनी से शॉपिंग कर सकते हो और बाद में ई एम आई थ्रू रीपेमेंट कर सकते हो। दोस्तों, इसकी एलिजिबिलिटी की बात करें तो आप एक भारतीय नागरिक होना चाहिए, आपकी उम्र इक्कीस ईयर से कम नहीं होनी चाहिए और आपके पास मंथली फिक्स इनकम का एक सोर्स होना चाहिए। लेकिन दोस्तों, मैं बता दूं कि आप कोई जॉब नहीं कर रहे हो, फिर भी यहाँ से आप फ्लेक्सी पर्सनल लोन ले सकते हो।
तो चलिए दोस्तों, इस ऐप को ओपन करके साइन अप कर लेते हैं और इसकी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट कर लेते हैं। इसके लिए यहाँ पे ओपन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपनी लैंग्वेज सिलेक्ट करनी है। तो इनमें से कोई भी एक सिलेक्ट करके कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दे। तो आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन होगा। यहाँ पर सिंपली आपको गेट स्टार्ट पर क्लिक करना है। दोस्तों, यहाँ पर आप सिंपली मोबाइल नंबर से साइन अप कर सकते हो, जिसके लिए साइन अप विथ मोबाइल पर क्लिक करना है। यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करके कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उसको यहाँ पे एंटर करके सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दे। तो यहाँ पर ये आपसे कुछ परमिशन मांगेंगे, तो इसे नीचे स्क्रॉल करके बॉक्स पे क्लिक करके I agree पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यूजिंग द ऐप पे क्लिक करना है और उसके बाद एलो पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको बॉक्स पे टिक करके कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, आपके सामने अब नया पेज ओपन होगा, जिसमें रेफरल कोड और ईमेल आईडी एंटर करनी है। दोस्तों, रेफरल कोड ऑप्शनल है, आपके पास ना हो तो भी चलेगा और आप चाहे तो एक कोड भी दे सकते हो। और उसके बाद बॉक्स पर टिक करके कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर ये बता रहे हैं कि आपके पान कार्ड की डिटेल देनी पड़ेगी, जिसके लिए आपको अपना पान कार्ड रेडी रखना है। तो यहाँ पर आपको गेट इंस्टॉल अप्रूवल पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम एंटर करना है, जैसा पान कार्ड में हो वैसा ही। उसके बाद नेक्स्ट कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर आप अपनी डेट ऑफ बर्थ इंटर कर दें। उसके बाद जेंडर सिलेक्ट करके नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर दें। दोस्तों, इस वाले पेज पे आपको पिन कोड और इनकम सिलेक्ट करनी है, जिसके लिए यहाँ पे आप अपना एरिया का पिन कोड इंटर कर दें। एम्प्लॉय टाइप में सैलरी या सेल्फ एम्प्लॉय सिलेक्ट कर ले और उसके बाद अपनी मंथली इनकम यहाँ पे इंटर कर दें। दोस्तों, यहाँ पे बताया हुआ है कि आपकी फैमिली की मंथली इनकम सत्रह हज़ार रुपये से कम नहीं होनी चाहिए। तो उस हिसाब से यहाँ पे आप इनकम इंटर करेंगे और इस बॉक्स पे क्लिक करके नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर दे। यहाँ पर पान कार्ड इंटर करके बॉक्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करके नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर दे। दोस्तों, अब आपके सामने आपकी पूरी डिटेल आ जाएगी। आप उसमें कुछ चेंज करना चाहे तो चेंज वाले ऑप्शन पर क्लिक करके चेंज कर सकते हो, वरना ये बॉक्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करके सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दे। दोस्तों, अब आपकी एलिजिबिलिटी चेक होगी। कुछ ही समय में आपके मोबाइल नंबर पे एक एसएमएस आएगा, उसमें आपको बताया जाएगा कि आप लोन ले सकते हो या नहीं। उसके बाद सिंपल आपको रिफ्रेश वाले बटन पर क्लिक करना है। दोस्तों, आप लोन के लिए एलिजिबल हो गए तो आपको कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज आ जाएगा। उसके बाद सिंपली कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। तो अब आपके सामने kreditbee app का डैशबोर्ड आ जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर आपको तीनों टाइप की loan amount दिख जाएगी, लेकिन पहले ये तीनों ऐप लॉक रहेगी, यानी कि अभी आप यहाँ से कोई लोन नहीं ले सकते। इसको अनलॉक करने के लिए सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट करनी पड़ेगी। इसके लिए सिंपल यहाँ पे कंटिन्यू एप्लीकेशन पर क्लिक कर देंगे तो आपको थ्री स्टेप में यहाँ पे रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट करनी है। तो सबसे पहले KYC डॉक्यूमेंट पे क्लिक करके आपको अपना आधार कार्ड, पान कार्ड और एक सेल्फी अपलोड करनी पड़ेगी। उसके बाद बेसिक इन्फॉर्मेशन में क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपना स्टेटस, एजुकेशन, प्रोफेशन सिलेक्ट करना है और यहाँ पे अपना पूरा एड्रेस फिलअप करना है। उसके बाद सिंपली नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर दे। तीसरे स्टेप में आपको रेफरेंस कॉन्टैक्ट देना है, जिसके लिए सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे।
यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना फादर नेम और मदर नेम एंटर करना है। उसके बाद प्रोवाइड कॉन्टैक्ट रेफरेंस में आपको अपना फादर, मदर या सपोज में से कोई भी एक को सिलेक्ट कर लेना है और उसका मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद अपना एक दोस्त का नाम यहाँ पे एंटर करना है और उसका मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करना है और सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपकी प्रोफाइल अप्रूवल होगी, जिसके लिए थोड़े ही समय में आपके मोबाइल नंबर पे एक, एक एसएमएस आ जाएगा, जिसमें आपको बताया जाएगा कि आपकी प्रोफाइल अप्रूवल हुई है या नहीं हुई है। उसके बाद सिंपली रिफ्रेश पर क्लिक कर दे। तो दोस्तों अब आपको यहाँ पे वीडियो KYC कंप्लीट करनी होगी, जिसके लिए सिंपल यहाँ पे वीडियो KYC वाले ऑप्शन पर क्लिक करके कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दे। तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा, उस पर आपको गेट स्टार्ट वीडियो कॉल वाला एक ऑप्शन मिलेगा। उस पर क्लिक करोगे तो आपकी वीडियो कॉल क्रेडिटबी के कस्टमर एजुकेटिव के साथ कनेक्ट हो जाएगी और वो आपसे कुछ सिंपल सवाल पूछेंगे, जैसे कि आपका नाम, आपका बर्थ डेट, आपका फादर का नाम, ऐसे सिंपल सवाल पूछेंगे, उसका सही सही उत्तर आपको देना है। उसके बाद आपको बैक कैमरा से अपना पान कार्ड दिखाना होगा उसे, और उसके बाद वो अपनी KYC अप्रूव कर देंगे। KYC अप्रूव हो जाने के बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करना है आपको। तो आपके सामने ऐसा कॉन्ग्रेचुलेसन वाला मैसेज आ जाएगा, जिसमें लिखा हुआ रहेगा कि आपकी प्रोफाइल अप्रूवल हो गई है और आप अब लोन ले सकते हो। तो सिंपल यहाँ पे कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। तो अब आप फिर से kreditbee app के होम पेज में आ जाओगे। दोस्तों अब आप यहाँ पर देख सकते हो आपकी फ्लेक्सी पर्सनल लोन अनलॉक हो गई होगी और यहाँ पर आपको एक loan amount दिखेगी, उतनी लोन अभी आप ले सकते हो। लेकिन दोस्तों मैं बता दूं कि शुरुआती दौर में यहाँ पर आपको ज़्यादा अमाउंट की लोन नहीं मिलती और ये दोनों टाइप की लोन भी अनलॉक रहेगी। जैसे ही आप ये पहली वाली लोन लेके उसका टाइम टू टाइम रीपेमेंट करोगे तो आपकी लोन की अमाउंट इंक्रीज होगी और ये दोनों टाइप की लोन भी अनलॉक हो जाएगी। लेकिन दोस्तों एक बात और बता दूं कि ये दोनों लोन अनलॉक हो जाने के बाद शुरुआत में यहाँ पर भी आपको कम अमाउंट का ही लोन मिलेगा। इसे इंक्रीज़ करने के लिए भी पहले आपको यहाँ से कम अमाउंट का लोन लेके टाइम टू टाइम रीपेमेंट करना होगा। और दोस्तों आप एक सैलरीड पर्सन हो और आप दो लाख तक की लोन इंक्रीज करना चाहते हो तो उसका एक और तरीका भी है, जो मैं इस वीडियो में तो नहीं बता पाऊँगा क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी। अगर आप दो लाख की लोन अनलॉक करना चाहते हो तो आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगी, उस लिंक पर क्लिक करोगे तो आप डायरेक्ट इस वाले पेज पर पहुंच जाओगे। यहाँ पर हमने kreditbee app के बारे में स्टेप बाय स्टेप संपूर्ण जानकारी बताई हुई है, आप चाहे तो इसे पढ़ सकते हो, वरना यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको टेबल ऑफ कंटेंट दिखेगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा kreditbee loan app में बड़ी loan amount को अनलॉक कैसे करें। तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है तो आपके सामने यहाँ पर पूरी जानकारी आ जाएगी। यहाँ पर लिखा हुआ है kreditbee loan app से बड़ी loan amount को अनलॉक कैसे करें।
और यहाँ पे हमने दो तरीके में पूरी जानकारी बताई हुई है। आप बड़ी loan amount को इंक्रीज करना चाहते हो तो यहाँ पर पढ़ के कर सकते हो। अगर यहाँ पर पढ़ने के बाद भी आपको कुछ समझ में ना आए तो मुझे कमेंट में बताइए, मैं इसके ऊपर एक डेडिकेट वीडियो लेके आ जाऊँगा। दोस्तों, यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई करने के लिए सिंपली गेट नाउ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर फिर से गेट नाउ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने पूरा फी स्ट्रक्चर आ जाएगा। यहाँ पर आपको इंटरेस्ट रेट दिखाई देगा और यहाँ पे कौन सी कौन सी फीस लगेगी वो दिखाई देगी। और यहाँ पर आपको ये फीस कट होके कितना अमाउंट मिलेगा वो दिखाई देगा। और यहाँ पर आपको टेन्योर टाइम दिखाई देगा। तो ये पढ़ने के बाद सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर आपके पास कूपन कोड हो तो अप्लाई करना है और सिंपली व्यू रीपेमेंट शेड्यूल पर क्लिक कर देना है। तो आपके सामने अब रीपेमेंट शेड्यूल आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपके कौन सी कौन सी तारीख पे कितना कितना रीपेमेंट करना है। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि आप रीपे रीपेमेंट नहीं करते और लेट करते हो तो कौन सा कौन सा चार्ज लगेगा। ये पढ़ने के बाद सिंपली ओके पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको लोन का पर्पज़ सिलेक्ट करना होगा, यानी कि आप क्यों लोन लेना चाहते हो। तो सिंपली यहाँ एरो वाले बटन पर क्लिक करके एक कोई भी एक पर्पज़ सिलेक्ट कर ले और सिंपली कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक कर दे। अब आपको यहाँ पर सेविंग बैंक अकाउंट ऐड करना होगा। इसके लिए यहाँ पर एड सेविंग बैंक अकाउंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको आईएफएससी कोड, अकाउंट नंबर और कंफर्म अकाउंट नंबर एंटर करना है और इस बॉक्स पर टिक करके ऐड अकाउंट पर क्लिक कर दे। तो अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर बताया हुआ है कि क्रेडिटबी बैंक आपके अकाउंट को वेरिफिकेशन करने के लिए आपके अकाउंट में एक रुपया भेजेगी। तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने एक ऐसा ही पेज ओपन होगा। यहाँ पर ये बता रहे हैं कि आपका अकाउंट चौबीस घंटे के अंदर वेरीफाई हो जाएगा, लेकिन मैं यहाँ पे बता दूँ कि आपको इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। यहाँ पर मिनिमम पाँच मिनट के अंदर आपका अकाउंट वेरीफाई हो जाता है। अकाउंट वेरीफाई हो जाने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक एसएमएस आएगा। उसके बाद रिफ्रेश पे क्लिक करके कंटिन्यू तो साइन एग्रीमेंट पे क्लिक करना है। तो आपका यहाँ पर अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। आप चाहे तो यहाँ पर क्लिक करके अपना दूसरा अकाउंट भी ऐड कर सकते हो। अब आपको सिंपल ये बॉक्स पर टिक करके कंटिन्यू तो साइन एग्रीमेंट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कि साइन एग्रीमेंट के लिए आपको एक ओटीपी और अपनी सेल्फी अपलोड करनी पड़ेगी। तो आप सिंपल यहाँ पर प्रोसेस पे क्लिक कर देंगे। आपके सामने यहाँ पर ये पूरा एग्रीमेंट आ जाएगा। इसको पूरा पढ़ के ये बॉक्स पे क्लिक करके वी एग्रीमेंट एंड साइन पर क्लिक कर दे। अब आपके सामने लोन एप्लीकेशन फॉर्म आएगा। आप चाहे तो इसे पूरा पढ़ सकते हो। उसके बाद सिंपली रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक कर दे। यहाँ पर आपको ये तीनों बॉक्स पे क्लिक करके साइन नाउ पर क्लिक करना है। तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगी, ये ऑटो जनरेट हो जाएगी। उसके बाद सिंपली सबमिट पे क्लिक कर दे। तो यहाँ पर ये बता रहा है कि आपको अपना फेस वेरिफिकेशन करना है, जिसके लिए सिंपली यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर दे।
जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर ये बता रहे हैं कि आपको अपनी क्लीन सेल्फी देनी है, इसमें आपको गॉगल्स नहीं पहननी है और कैप नहीं पहननी है। तो यहाँ पर आप simply process to take selfie पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अपनी सेल्फी क्लिक करनी है। अपनी सेल्फी देने के बाद आपकी फेस आईडी वेरिफिकेशन होने के लिए थोड़ा प्रोसेसिंग होगा। अगर आपकी सेल्फी वेरीफाई हो जाती है तो आपके सामने एक पेज ओपन हो जाएगा और उसमें लिखा हुआ आ जाएगा कि आपकी लोन एप्लीकेशन सक्सेसफुली रिसीव हो चुकी है और आपकी loan amount 10 से 15 मिनट के अंदर आपके बैंक अकाउंट में मिल जाएगी। लेकिन मैं बता दूं दोस्तों कि यहाँ पर सिर्फ एक मिनट के अंदर आपकी loan amount आपके बैंक अकाउंट में आ जाती है। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो और आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दे। आपकी एक लाइक हमें अच्छी जानकारियाँ लाने के लिए प्रेरित करती है। और दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो अब मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।